हेलो एवरिवन, वेलकम टू माई चैनल आज मैं आपको सेव टमाटर की सबजी रेस्टरांट डिस्टाइल बनना बताऊंगी यह सबजी उस ऐसे समय के लिए एक अच्छा आप्शन होती है जब घर में कोई सबजी ना हो और आपको जोरो से भूख लग रही हो बस कुछ मसालों के साथ आपको टमाटर की एक गेवी तयार करनी है और उसमें सेव डालना है और सबजी जट पर बनके तयार हो जाती है चलिए बनाते हैं सबसे पहले हम कड़ाई में दो चमश तेल डालेंगे अब तेल गरम होने के बाद एक चमश जीर डालेंगे दो तेश पता डालेंगे फिर हम इसमें कुटा हुआ मसाला लेंगे कुटा हुआ मसाले में छोटी लाइची, बड़ी लाइची, दाल चीनी, लॉंग, काली मिर्स, चावित्री और चक्री फूल है फिर एक चमश हम बेसन लेंगे, बेसन को इसी में डालेंगे और अच्छे से बूल लेंगे मीडियम साइज के दो प्याज लिये हैं और प्याज को मैंने छोटा-छोटा चाव कर लिया है वो इसी में डालेंगे और थोड़ा सा उसको पकाएंगे अब हमारा प्याज अच्छे से पक चुका है उसका कलर भी चेंज हो गया है अब अद्रक, लसन और मैंने दो हरी मिर्च ली हुई है और इन तीनों चीजों को अच्छे से पीश लिया था अब इसी प्याज के साथ में इसको भी भूझ लेंगे प्याज हमारा अच्छे से भूझ चुका है अब हम आदी चम्मच हल्दी लेंगे एक बड़ा चम्मच हम धनिया पाउडर लेंगे आदा चम्मच गरम मसाला लेंगे और आदा चम्मच मैंने किचंकिन मसाला लिया हुआ है एक चम्मच हम काश्मीरी लाल मिर्च लेंगे इन सभी चीजों को अच्छे से इसमें भूल लेंगे अब इसके साथ ही एक चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे अब ये मसाले हमारे अच्छे से भून चुके है अब मैंने दो टमाटर लिये हैं उनको अच्छे से पीस लिया हुआ है अब इसी पीसे टमाटर को इसमें डालेंगे और अच्छे से पकने देंगे तर अच्छे से पकाएंगे तो हमारा बहुत अच्छा कलर आएगा टमाटर अच्छे से पक चुके हैं अब हम एक कप दूद लेंगे अदूद को इसी मसाले में डाल देंगे अब एक चम्म चम्शुद्गी लेंगे वो भी इसी में डाल देंगे और ढखकल लगा के उसको तेल छोड़ने तक पकने देंगे मसाला पकने के लिए मुश्किल से पास से 10 मिनिटी लगता है आप थोड़ी देर में चेक करेंगे कि मसाला पका है की नहीं देखिए हमारा मसाला पक चुका है और तेल अच्छे से छूड़ गया है ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है इसमें एक चम्मश नमक लिया हुआ है वो भी इसमें डालेंगे नमक आप अपने हिसाब से डालिएगा जैसा आप खाते हैं वैसा ही डालिएगा और आदा चम्मश चाट मसाला डालेंगे इन दोनों चीजों को अच्छे से मिक्स कर देंगे अब एक बड़ा चम्मश मैंने टोमेटर सॉस का लिया हुआ है आप कोई भी टोमेटर सॉस ले सकते हैं इससे बहुत अच्छी स्वीटनेस आती है सबजी में आप इन सभी चीजों को अच्छे से मिलाएंगे और दो बड़ा कफम गरम पानी डालेंगे गरम पानी डालने से हमारी सबजी का कलर बहुत अच्छा आता है आप इसमें ठंडा पानी यूज मत करना क्योंकि ठंडे पानी से वो सबजी में टेस्ट भी अच्छा नहीं आता है बड़ा टमाटर हमने लिया है और उसको थोड़े से बड़े टुकडों में काट लिया है और वो भी इसी में डालेंगे और अच्छे से मिला लेंगे अब उपर से थोड़ी हरी धनिया डालेंगे अब ठकल लगा के कम से कम पांच मिनट तक इसको पकने देंगे अब पांच मिनट के बाद चेक करेंगे ग्रेवी हमारी बन चुकी है अब इसमें हम कम से कम सवा कटोरी बड़े वाले सेव डालेंगे आपके पास जो सेव हो, वो डाल सकते हैं अब यह देखिए हमारी सब्सियी अब बिल्कुल तयार है अब थोड़ी सी उसमें ऊपर से हम हरी धनिया डालेंगे अब देखिए कितनी बढ़िया सबजी बनके तयार हुई है आप इसमें जब सबजी गरम गरम खानी हो तभी सेव डालिएगा क्योंकि सेव ज़्यादा तर रखने में एकदम सॉफ्ट हो जाते हैं आपको ये रेसिपी कैसी लगी जरूर बताईएगा और वीडियो को लाइक, शेर, सब्सक्राइब जरूर करिएगा थैंक यू